हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan info tech channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किसी भी फाइल या फोल्डर को कैसे सर्च करते हैं। मतलब अगर जो आपने किसी ड्राइव में या किसी सब फोल्डर या फोल्डर के अंदर कोई डेटा रख दिया है और आप भूल गए हैं कि किस फोल्डर के अंतर्गत या किस सब फोल्डर में रखा है और आपको याद नहीं आ रहा हो तो उसे कैसे फाइंड करेंगे एकदम सटीकता से कि वही फाइल हमें मिले। या फिर कभी कभी ऐसा होता है दोस्तों कि आप किसी फाइल को किसी ड्राइव के अंदर रख देते हैं और किसी पर्सन के सामने जब सर्च करते हैं तो बहुत सारी फाइलें उसके सामने खुलकर आ जाती है, लेकिन आप चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ वही फाइलें उस विंडो के अंतर्गत आए जो कि आपने रखा था और वही फाइल आप दिखाना चाहते हैं, तो उसे कैसे फाइंड करेंगे कि आसानी से वही फाइल डिस्प्ले हो आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं कंप्यूटर को एक्सप्लोर करके आपको दिखा दूं कि ई ड्राइव के अंतर्गत जब हम वीडियो एडिटिंग और ऑडियो एडिटिंग का काम करते हैं तो ऑल अदर्स वर्क्स के अंतर्गत जो भी इमेजें होती हैं उसमें एनी टाइप्स नाम का एक फोल्डर बना के हम रख देते हैं। जब कभी भी हमें आवश्यकता होती है किसी भी तरह की लोगों की, पिक्चर की, तो हम यहीं से दोबारा यूज कर लेते हैं। लेकिन कभी कभी क्या होता है दोस्तों, जब हम फाइलों को रखते हैं तो हम भूल जाते हैं, तो उसके लिए कैसे इसमें से फाइंड करना है, सिंपल आपने फाइंड करना सीखा होगा। देखें यहाँ पे सर्च बॉक्स आ रहा है और यहाँ पे ऑलरेडी टाइप है सर्च एनी, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और अपने फाइल का नाम टाइप कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे टाइप कर दे रहा हूँ कंप्यूटर। जैसे हम टाइप करेंगे कंप्यूटर तो जितनी भी फाइलें होंगी जिनका नाम कंप्यूटर होगा ऑटोमेटिक सर्च होकर आ जाएंगी। क्योंकि देखें यह डिस्क है लेकिन इसके अंदर भी कंप्यूटर टाइप हुआ है पहले से या लिखा हुआ है, तो यह भी फाइंड होकर आ गया। देखें वाईफाई और ये टैली भी आ चुका है। चलिए अब इसे नीचे की तरफ स्क्रॉल करके एक बार चेक कर लेते हैं। तो इसका मतलब है जिन जिन फाइलों में कंप्यूटर टाइप हुआ रहेगा तो वो फाइलें यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएंगी। लेकिन दोस्तों अगर आप ये भूल गए हो कि आखिर आपकी फाइल का नाम क्या था, आपने कंप्यूटर नहीं रखा था, कुछ और रख दिया था। अक्सर ऐसा होता है जब हम इंटरनेट से कोई फाइल डाउनलोड करते हैं या किसी ने दे दिया तो उसका नाम हम बदल देते हैं या कुछ भी कर देते हैं, तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे देखिए यहाँ पे एच डी डी डिस्प्ले हो रहा है और इसका नाम है टू, तो उस अवस्था में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो उसके लिए फाइंड करने के कुछ फिल्टर फीचर्स होते हैं जिनका उपयोग करके आप आसानी से किसी भी डेटा को आसानी से फाइंड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कैसे। तो इस सर्च बॉक्स में आपको क्लिक करना है और जैसे सर्च बॉक्स में क्लिक करेंगे तो देखेंगे इसके नीचे एक छोटा सा और बॉक्स खुलकर आ गया है जिसमें ऐड ए सर्च फिल्टर के नाम से दो फिल्टर डिस्प्ले हो रहे हैं। पहला है डेट मॉडिफाई और दूसरा है साइज।
डेट मॉडिफाई को जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे डेट का विंडो आ जाता है, जहाँ पर आपको वो डेट सेलेक्ट करना है जिस डेट को आपने फाइल के यहाँ पर पेस्ट किया था। ध्यान रहे दोस्तों, आपको डेट याद होना चाहिए तो उस डेट के डेटा को आप फाइंड कर सकते हैं। जैसे कल दस तारीख था तो हम यह देखना चाहते हैं कि दस तारीख में हमने कौन सा डेटा यहाँ पे रखा था। तो जैसे दस को हम क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक वो डेटा फाइंड होकर आ जाएगा। क्योंकि अभी देखिए दस के डेट में कोई भी डेटा यहाँ फाइंड होकर नहीं आ रहा। चलिए मैं नौ को क्लिक करके आपको दिखा रहा हूँ। तो देखिए नौ तारीख में हमने दो फाइलें यहाँ पर पेस्ट करके रखी हुई हैं। अब इसे क्लिक कर लें और क्लिक करने के बाद इसे कॉपी कर लें और कॉपी करने के बाद कहीं पर भी एक नया फोल्डर बना के इन फाइलों को आप अलग पेस्ट कर लें। आसानी से इनका उपयोग आप अलग कर सकते हैं। चलिए इसे हम कैंसिल कर देते हैं। अगर जो दोस्तों आपको डेट भी नहीं पता है उस अवस्था में डेट मॉडिफाई को क्लिक करें और इसमें नीचे की तरफ आके देखेंगे तो और भी इसके विकल्प मिले हुए हैं। जैसे यस्टरडे, यानी कि कल के रोज में आपने कुछ इसमें पेस्ट किया होगा तो नहीं, अभी आपने दस तारीख में देखा था कि दस में नहीं था। तो मैं फिर से डेट मॉडिफाई को क्लिक कर रहा हूँ। अर्लियर this week, हाल ही में आपने इस वीक में जो भी आपने पेस्ट किया होगा वो डिस्प्ले हो जाएगा। तो देखें यहाँ पे दोनों फाइल्स यहाँ पे डिस्प्ले हो रही हैं। चलिए इसे हटा देते हैं। उसके बाद फिर से डेट मॉडिफाई को क्लिक करें। लास्ट वीक, लास्ट वीक यानी कि लास्ट सप्ताह में जो आपने किया होगा, जो चल रहा है वो नहीं, उसके पहले वाला लास्ट जो पूरा का पूरा खत्म हो गया हो तो उसके लिए लास्ट वीक को क्लिक करेंगे। तो देखिए इस सप्ताह में नहीं, इसके पिछले वाले सप्ताह में हमने दो फाइलें यहाँ पे रखी हुई थी। चलिए इसे भी सेलेक्ट करके हम कॉपी कर ले रहे हैं ताकि इसे आपको बड़ा करके हम इसे दिखा सके। नया फोल्डर बनाया और उस फोल्डर के अंदर मैंने पेस्ट कर दिया। चलिए इसे हम थोड़ा सा बड़ा करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए लास्ट टाइम में हमने वीडियो बनाई थी तो उस वीडियो के लिए हमने copy and replace, don't copy, copy but keep both files और वही सेम प्रक्रिया मूव एंड रिप्लेस के साथ मैंने करी थी। यानी कि इसके पहले वीडियो हमने बताया था copy and replace, don't move, इन सब का क्या मतलब है, तो मैंने इस पर इमेज बनाया था, वही इमेज हमने यहाँ पर लाकर रखा था। चलिए इसे कैंसिल कर देते हैं। अब अगला देख लेते हैं डेट मॉडिफाई के अंतर्गत। अगर जो ये भी नहीं पता है तो अर्लियर this month को क्लिक करके आप यह देख सकते हैं कि इस मंथ में हमने कितना डेटा पेस्ट किया था। तो अभी मंथ कंप्लीट नहीं हुआ है इसलिए डेटा फाइंड नहीं हो पा रहा है। अब ऐसे ही आप अर्लियर this year, इस ईयर का चेक कर सकते हैं कि इस वर्ष में अगर जो ये फोल्डर पिछले ईयर में बनाया गया होगा तो इस वर्ष में आपने कितना डेटा यहाँ पे पेस्ट किया है वो यहाँ पर आप आकर देख सकते हैं। देखिए अर्लियर this year के अंतर्गत बावन आइटम दिखा रहे हैं। चूंकि अगर जिसे हम कैंसिल कर दें तो आप देखेंगे इसमें टोटल फाइल की संख्या है नौ सौ आठ, उसमें से बावन ही ऐसे आइटम है जो इस वर्ष में हमने हाल ही में पेस्ट किया है। अगर जो पूरा का पूरा आप देखना चाहते हैं बहुत पुराने डेटा को या इस वर्ष के डेटा को, तो लॉन्ग टाइम एगो को क्लिक करें। जैसे इसे क्लिक करेंगे तो आपने जितना भी डेटा यूज किया होगा ऑटोमेटिक सारा डेटा यहाँ पे फिल्टर होकर आ जाएगा। जैसे नीचे देखें अभी यहाँ पर फाइंड हो रहा है, टोटल फाइंड हो गया आठ सौ चौवन आइटम्स।
जो कि हमने लास्ट टाइम में यूज किया था। चलिए इसे कर देते हैं कैंसिल। उसके बाद दोस्तों अगर जो आपको साइज के हिसाब से फाइंड करना है, जैसे कि फाइल आपकी वन के बी की हो, वन एम बी की हो, टू एम बी की हो, सिर्फ वही फाइलें हैं, तो उसके लिए साइज को क्लिक करना है। जैसे साइज को क्लिक करेंगे देखेंगे यहाँ पे बने बनाए फीचर्स डिस्प्ले हो रहे हैं। जैसे इम्प्टी साइज, अगर जो ऐसा कोई इमेज है जिसको जीरो के बी का है तो आप यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। तो जीरो के बी की कोई भी हमारे पास फाइल नहीं है। चलिए इसे कैंसिल कर देते हैं। फिर से साइज को क्लिक करते हैं। हमने कहा टीनी यानी कि जीरो से लेकर दस के बी तक की फाइल हो कोई तो वो फाइंड होकर आ जाए। चलिए हम चेक कर लेते हैं। तो देखें ये सभी के सभी हमने एम एस पेंट की मदद से बनाई थी और जो कुछ इंटरनेट से डाउनलोड किया था उसका साइज कम किया था। तो देखिए जीरो से दस के बी तक की ये फाइलों की साइज है। इस पर राइट क्लिक करके मैं आपको इसकी प्रॉपर्टीज दिखा दूं तो देखिए ये दो के बी की है। चलिए एक और फाइल देख लेते हैं, ये वाला देख लेते हैं उमा भारती का, ये भी देखिए आठ के बी का है। कोई भी ऐसी फाइल नहीं होगी जो दस के बी से बड़ी हो। फिर से इसे कैंसिल करते हैं, फिर साइज में आ जाते हैं। साइज में आने के बाद से अगर जो आपको एक एम बी तक की फाइल चाहिए तो मीडियम सौ के बी से लेकर एक एम बी तक के बीच की फाइल चाहिए तो इसे क्लिक कर देंगे तो ऑटोमेटिक वही फाइलें आएंगी जो सौ के बी से एक एम बी के बीच में होगी, जो कि अभी आप देख रहे हैं। दो सौ बावन आइटम्स ऐसी हैं। कैंसिल कर देते हैं, फिर से साइज में चलते हैं और अगर जो आपको एक से सोलह एम बी तक की फाइल चाहिए तो लार्ज को क्लिक करेंगे और सोलह से एक सौ अट्ठाईस एम बी तक की फाइल चाहिए, ह्यूज फाइल बड़ी फाइल है, तो आप ये वाला ऑप्शन को क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो उससे संबंधित फाइल आ जाएगी। जैसे देखिए मेरी एक इमेज है, ये फोटोशॉप की फाइल है। जैसे हमने इसे डबल क्लिक करा ये फोटोशॉप में ओपन होने के लिए तैयार हो रहा है और देखिए ये ओपन होकर आ गया। चलिए इसे कैंसिल कर देते हैं। इसकी साइज आपको दिखा देते हैं राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज, और देखिए ये सतासी एम बी की फाइल है, ह्यूज फाइल है, और भी फाइल है इसमें देख सकते हैं आप। तो चलिए इसे कर देते हैं कैंसिल। फिर से साइज में आते हैं। तो दोस्तों साइज की प्रक्रिया तो आप बिल्कुल ही समझ चुके होंगे। तो चलिए हमने आपको सर्च में समझा दिया डेट मॉडिफाई और साइज। अब इसी के अंतर्गत दोस्तों ये सारे के सारे जो इमेज आपको डिस्प्ले हो रहा है, जरूरी नहीं है कि एक ही एक्सटेंशन के होंगे, जैसे कि सारे के सारे जे पी जी फाइल हो या पी एन जी हो या पी एस डी हो। इसमें से भी अगर जो आपको स्पेशल कोई फाइल फाइंड करनी है तो सिंपल है दोस्तों, सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है ओनली पी एस डी, उस फाइल का एक्सटेंशन। जैसे आप ऐसा टाइप करते हैं तो ऑटोमेटिक सभी के सभी जो पी एस डी फाइलें होंगी वो अलग फाइंड होकर आ जाएंगी। ऐसे ही आपको पी एन जी चाहिए तो सिंपल आप पी एन जी टाइप कर लीजिए, ऑटोमेटिक आ जाएंगी, पी एन जी फाइलें आएंगी सिर्फ और सिर्फ। ऐसे ही आपको अगर जो मान लेते हैं जे पी जी चाहिए तो आप टाइप कर लीजिए जे पी जी, या फिर जे पी जी चाहिए तो आप जे पी जी टाइप कर लीजिए, जे पी जी फाइलें आ जाएंगी। ठीक उसी तरह चलिए दोस्तों हम दूसरे ड्राइव को ओपन करके दिखाते हैं, जैसे डी ड्राइव। अब डी ड्राइव में देखें बहुत सारा फोल्डर यहाँ पर है और मुझे सिर्फ और सिर्फ पी डी एफ फाइल चाहिए तो सर्च लोकेशन में आके यहाँ पे टाइप करना है पी डी एफ।
अब देखेंगे तो जितनी भी पीडीएफ की फाइलें होंगी यहाँ पर फाइंड होकर आ जाएंगी। तो चलिए यहाँ पे ये ड्राइव बहुत लंबी साइज की है इसलिए थोड़ा सा वक्त लग रहा है। देखिए जहां जहां पर भी पीडीएफ मिल रहा है वो सभी की सभी यहाँ पर फाइंड होकर आ रही है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर देखने वाली बात है कि पीडीएफ फाइल आ रही है और जिस फोल्डर में पीडीएफ टाइप हुआ है वो फोल्डर भी आ जा रहा है। अगर जो आपको सिर्फ पीडीएफ फाइल चाहिए, फोल्डर नहीं चाहिए, कंप्रेस फोल्डर नहीं चाहिए, विनरार फोल्डर नहीं चाहिए, तो उसके लिए दोस्तों इसमें टाइप करना है आपको टाइप टाइप और लगाना है कॉलन, और कॉलन लगाने के बाद अपना एक्सटेंशन टाइप कर लेना है। तो मैंने टाइप किया पीडीएफ। अब देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ पीडीएफ फाइलें यहाँ पर फाइंड होकर आई है। इसके पहले हमने टाइप किया था पीडीएफ, तो सिर्फ पीडीएफ टाइप करने से आपके डी ड्राइव में जितने भी पीडीएफ से मिलते जुलते file, folder, directory, sub directory, WinRAR जो कुछ भी होगा वो सभी की सभी फाइंड होकर आ जाएंगे। लेकिन टाइप में अगर जो आप टाइप टाइप करके और उसका एक्सटेंशन टाइप करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ वही फाइलें आएंगी। चलिए मैं आपको दूसरा यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे मैं टाइप कर दे रहा हूँ पीएनजी। अब देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ पीएनजी फाइलें ही यहाँ पर डिस्प्ले होंगी और अभी फाइंड होकर आ ही रही हैं। देख रहे हैं यहाँ पे दिख रहा है ये क्रम बढ़ता हुआ चला जा रहा है, एक सौ छियानवे हो गया और अभी ये दो सौ उनतीस। सिर्फ और सिर्फ पीएनजी फाइलें, आप इसका लोगो देखकर पहचान सकते हैं कि यह पीएनजी फाइल है। तो दोस्तों ऐसे ही आप एम पी फोर को भी फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए एम पी फोर फाइंड करके देख लेते हैं एक बार। हमने टाइप किया type colon M P four, अब सिर्फ और सिर्फ एम पी फोर की फाइलें यहाँ पर डिस्प्ले होंगी। ऐसे ही आपको किसी भी प्रकार का एक्सटेंशन का फाइल ढूंढना हो कोई भी, तो आप आसानी से इसमें टाइप टाइप करके और उसे फाइंड कर सकते हैं। अगर जो आपने पहले से कुछ भी फाइंड किया होगा तो यहाँ पे हिस्ट्री मौजूद हो जाती है। तो यहाँ पर आप इसे बस माउस पॉइंटर इस पर रखें और डिलीट की प्रेस करते जाएं, एक एक डिलीट होता जाएगा। जितना भी आपने लास्ट टाइम में फाइंड किया होगा उसकी हिस्ट्री यहाँ पे मौजूद रहती है। तो देखें हमने सारी हिस्ट्री यहाँ से हटा दी है। दोस्तों अगर जो फाइंड करने में आपको और भी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि आपको फाइंड करने में क्या प्रॉब्लम हो रही है, हम आपकी समस्या का समाधान करेंगे। और दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, इसे दोस्तों में शेयर कीजिए। आशा करते हैं दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब तो बनता ही है। हमने आपका ज्ञान ग्रो कराया, आप हमारे चैनल को ग्रो कराइए। फिर मिलते हैं ऐसे ही नए टिप्स ट्रिक की नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।